Hello everyone and welcome to SkillBuzz. दोस्तों, इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं Financial Modeling के बारे में। दोस्तों, Financial Modeling होता क्या है, किस तरीके से ये पर्टिकुलर चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और क्या जॉब्स अवेलेबल है मार्केट में जो इस स्किल के साथ आप एक्वायर कर सकते हो, ये सारे चीज मैं इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करना चाहूंगा। So my name is Sabyasachi and with no further ado let's begin. तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना and please press the bell icon ताकि आने वाले टाइम में जो भी वीडियोस हम लोग अपलोड करें उसके बारे में आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन मिल जाए। We also have an Instagram channel by the name of SkillBuzz Official, जहां पे हम लोग डेली बेसिस में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। So do follow it as well. Getting back to the topic, the first thing that we need to learn, क्यों एक कंपनी की वैल्यूएशन होती है। आप बहुत बार ऐसे सुने होंगे कि एक कंपनी को ऐसे बोला जा रहा है कि इस कंपनी का मार्केट वैल्यू इतना है या इस कंपनी का जो शेयर है उसका प्राइस इतना है, और ऐसे बहुत सारे चीज हम लोग ऑफन बोलते हैं, राइट। तो कंपनी का वैल्यूएशन आखिर में होता क्यों है? बहुत सारे रीजंस होते हैं, बट यहाँ पे मैं पर्टिकुलरली कुछ रीजंस लाया हूं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मर्जर्स एंड एक्विजिशन, एक कंपनी जब दूसरे कंपनी के साथ मर्ज होती है या फिर एक कंपनी जब दूसरे कंपनी को एक्वायर करती है तो उस कंपनी का जो ऑप्टिमम वैल्यू है उस कंपनी को पता रहनी चाहिए, राइट। जैसे कि जॉइंट वेंचर अगर हो रहा है तो दोनों का बैलेंस शीट साथ में लेके चलना है, राइट। तो इस टाइम पे कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो जानना जरूरी है एक दूसरे के लिए। तीसरा, वेंचर कैपिटलिज्म। अगर आप एक स्टार्टअप में हो या फिर कोई इन्वेस्टर हो आप जो एक स्टार्टअप में इन्वेस्ट करना चाहता है तो आपको उस कंपनी का जो फेयर वैल्यू है वो आपको जानना पड़ेगा, राइट। इस वजह से कंपनी का वैल्यूएशन इंपॉर्टेंट है। एक कंपनी अगर इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग आईपीओ में जा रही है या फिर स्टॉक मार्केट से डीलिस्ट भी हो रहा है तो इन सब में कंपनी का वैल्यूएशन का एक आइडिया रहनी चाहिए, एक फेयर वैल्यू का आइडिया होना चाहिए। और आप अगर नॉर्मल एज एन इन्वेस्टर अगर सेल कर रहे हो अपने प्रोडक्ट्स को या फिर अपने कोई भी कंपनी के शेयर्स को, तो उसमें भी आपका जो कंपनी का जो प्राइस है, जो कंपनी का फेयर वैल्यू है, उसको आपको पता रहनी चाहिए, राइट। तभी वो जो ट्रांजैक्शन है वो पॉसिबल हो पाएगा। तो ये सारे रीजंस है जिस वजह से कंपनी की वैल्यूएशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब मैं आपको एक दूसरा पर्सपेक्टिव से बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपका एक स्टार्टअप है, स्टार्टअप को बहुत ज्यादा अटेंशन मिल रहा है, एक इन्वेस्टर आपके स्टार्टअप में पैसा इन्वेस्ट करना चाहता है। You are lucky enough to get an investor who would pay for your startup, ठीक है। तो जब वो पैसा देने आ रहा है और वो आपके कंपनीज के कुछ शेयर्स मांग रहा है तो उसको उस कंपनी का एक्चुअल वैल्यूएशन पता रहनी चाहिए कि उस शेयर का क्या फेयर प्राइस है। अगर आप ज्यादा प्राइस पूछेंगे तो इन्वेस्टर बोलेगा नहीं भैया रुको, हम दूसरा स्टार्टअप देख लेंगे। और अगर आप कम प्राइस में भी बेचोगे तो ये आपके लिए पर्सनल लॉस हो गया, क्योंकि आपका कंपनी का एक्चुअल वैल्यू शायद उससे ज्यादा है। तो इसी वजह से एक प्रॉपर वैल्यूएशन का इंपॉर्टेंस है, राइट। ये जरूरी है कि एक प्रॉपर वैल्यूएशन किया जाए तो दोनों के लिए फेयर हो, करेक्ट। तो इसी वजह से वैल्यूएशन का इंपॉर्टेंस होती है दोनों पर्सपेक्टिव से।
अब एक इन्वेस्टर के पर्सपेक्टिव से अगर सोचोगे तो आप जनरली जब इन्वेस्ट करते हो तो क्या देख के इन्वेस्ट करते हो? आप अगर आज पैसा निकाल रहे हो अपने पॉकेट से कि मैं ये पैसा डाल रहा हूं कंपनी में, तो क्या सोच के डालते हो, क्या सवाल खुद से पूछते हो कि ये कंपनी मेरे को आने वाले टाइम में कितना पैसा देने वाला है? That's the only question you ask कि ये कंपनी में मैं अगर इतना इनिशियल इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं तो आने वाले टाइम में इसका कितना डिविडेंड्स आने वाला है, क्या रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट है मेरा। तो आप जो ये डिसीजन ले रहे हो किस बेसिस में ले रहे हो कि इस कंपनी का फ्यूचर कैश फ्लोज कितना होने वाला है, राइट? आप फ्यूचर का सोच के कर रहे हो कि कंपनी का जो फ्यूचर है वो मुझे कितना पैसा वापस करेगी, वही सोच के आज आप पैसा डालोगे। अगर ज्यादा पैसा वापस करेगी फ्यूचर में तो आज आप ज्यादा पैसा देने के लिए तैयार होगे, अगर कम पैसा देगी तो आज भी आप कम ही पैसा देने वाले हो, राइट? तो कंपनी का जो इन्वेस्टमेंट है वो क्या है, वो actually a function of the projected cash flows that's going to come in the future. इसी बेसिस में कंपनी का हो रहा है, सही बात है। तो अब इस चीज को थोड़ा अच्छे से सोचेंगे हम, तो इस चीज से हम एक कंक्लूजन में ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखो यार, जब आप कोई बॉन्ड में पैसा डालते हो, आपको पता है कि ये बॉन्ड में इतना इंटरेस्ट रेट है, मुझे इतना पैसा वापस मिलने वाला है। दस लाख का बॉन्ड खरीद रहा हूं तो मुझे तेरह लाख मिलने वाला है, आपको पहले से उसका अमाउंट पता है। बट अगर आप एक कंपनी के बारे में सोचोगे तो कंपनी का तो कोई एश्योरेंस नहीं है कितना ही पैसा वापस आएगा। अब कंपनी का जैसे फ्यूचर में परफॉर्मेंस होगा जो कि काफी अनसर्टन है, अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है, उस बेसिस में आपको पैसे वापस आएगा। तो एक पूरा मॉडल ड्रॉ करना इंपॉर्टेंट है जिसके थ्रू आप ये डिराइव कर सको कि आज का प्रेजेंट वैल्यू कंपनी का क्या होगा, या फिर कंपनी के आने वाले टाइम में क्या फोरकास्ट आने वाला है, फ्यूचर में क्या पैसा आने वाला है, क्या प्रॉफिट्स होने वाला है। तो ये जो पूरा आइडिया है, पूरा एक मॉडल है, इसी को Financial Modelling बोला जाता है कि आज का कंपनी का इतना परफॉर्मेंस है, आज का कंपनी का ये प्लान है, फ्यूचर में ये सब करने वाले हैं, इतना एम्प्लॉइज लाने वाले हैं, जो भी सारे प्लान्स हैं, इन प्लान्स को मर्ज करके जब एक मॉडल बना के आप फोरकास्ट करते हो कि फ्यूचर में कंपनी आपको इतना पैसे वापस करेगी, और उसी फोरकास्ट के बेसिस पे जब आप एक प्रेजेंट वैल्यू, आज का वैल्यू डिसाइड करते हो, इस पूरा प्रोसेस को Financial Modelling बोलते हैं। फाइनेंशियल इसीलिए बोलते हैं इस चीज को क्योंकि यहाँ पे पूरा जो बात है वो पैसों का है, कैपिटल का है, कि आज इतना कंपनी का कैपिटल एक्सपेंडिचर है तो उस बेसिस में कंपनी का इतना रेवेन्यूज आ रहा है, इतना प्रॉफिट आ रहा है, आने वाले टाइम में कंपनी का ये प्लान है तो उस बेसिस पे उसका इतना प्रॉफिटेबिलिटी आने वाला है। तो ये जो पूरा थॉट प्रोसेस है, इसको जब आप एक न्यूमेरिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हो और उस बेसिस पे जब आप डिराइव करते हो कि इस बेसिस में मैं बोल रहा हूं कि आज कंपनी का ये प्राइस है, कल क्योंकि मैं इतना आपको देने वाला हूं तो इसी वजह से मैं आज आपसे इतना लेने वाला हूं। तो ये जो टोटल हिसाब है, ये हिसाब होती है एक मॉडल के थ्रू जिसको हम Financial Modelling बोलते हैं। क्लियर?
That's the end of the story. अब मैं आपको समझाता हूं एक डेफिनेशन, जो क्लियर डेफिनेशन है उसके थ्रू। तो Financial Modeling हुआ क्या? ये एक डिसीजन मेकिंग का टूल हुआ, क्योंकि इसी मॉडल के बेसिस में आप डिसाइड कर रहे हो कि आज का प्राइस कितना है कंपनी का, ठीक है, और वही प्राइस आप पे करने वाले हो उस कंपनी का फेयर वैल्यू अचीव करने के लिए, ठीक है। दूसरा चीज, कंपनी का जो एक्टिविटी है फ्यूचर का, वो आप डिसाइड कर सकते हो इससे। तो it's an activity that decides the future perspectives of any entity. कुछ भी हो सकता है वो, उसका कंपनी का ऑपरेशंस कैसे होने वाला है, कंपनी का फाइनेंशियल स्ट्रक्चर आने वाले टाइम में क्या होने वाला है, कितना लोन आने वाले टाइम में लेने वाला है, सारे चीज का एक कंप्लीट हिसाब जब एक पेपर पे आप लिख के एक न्यूमेरिकली उसको रिप्रेजेंट कर रहे हो, that is Financial Modeling, ठीक है। तो ये जो फ्यूचर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आप करते हो, इसको क्या बोलते हैं? इसको Financial Models बोलते हैं, ठीक है। तो आप जानते हैं कितने तरह का Financial Models होता है। तो there are different types of financial model. सबसे पहले थ्री स्टेटमेंट मॉडल होता है, जिसमें आप प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट का, कैश फ्लो स्टेटमेंट का और जो बैलेंस शीट है इसका एक फ्यूचर फोरकास्ट करते हो, depending on the percentages and depending on the past performance. सोचो आज 2018 से 2021 में कंपनी का ऐसे ऐसे ग्रोथ हो रहा है, इस ग्रोथ को लेके आप आने वाले ग्रोथ को फोरकास्ट करते हो कि आने वाले टाइम पे बैलेंस शीट ऐसा दिखने वाला है, ठीक है। उसी ग्रोथ रेट के एवरेज लेके आप उससे अच्छा अगर ग्रोथ रेट है तो आप एक अच्छा सिचुएशन लेते हो, उससे खराब ग्रोथ रेट होने वाला है तो एक नेगेटिव चीज लेके आप उसको एक पेपर में रिप्रेजेंट करते हो कि आज बैलेंस शीट ऐसा दिख रहा है, फ्यूचर में ऐसा दिखने वाला है, ठीक है। So that's a three statement model. Three इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है, आपका बैलेंस शीट स्टेटमेंट है और कैश फ्लो स्टेटमेंट है, ओके। दूसरा है मर्जर मॉडल। जैसे मैंने आपको बताया मर्जर एंड एक्विजिशंस में जरूरत पड़ती है। एक कंपनी ए है, एक कंपनी बी है, दोनों फॉर्म होके एक कंपनी सी बन रही है, ठीक है। या फिर कंपनी ए है, कंपनी बी है, एक कंपनी दूसरे को टेक ओवर करके कंपनी ए बनने वाला है। तो कंपनी ए को तो पता रहनी चाहिए ना कि बी का एक्चुअल फेयर प्राइस क्या है जिससे मैं खरीद के उसको एक्वायर कर सकूं। इसके लिए मर्जर मॉडल्स की जरूरत है, ठीक है। तीसरा है DCF model, discounted cash flow model होता है। इसका मतलब यह है कि फ्यूचर का जो भी कैश फ्लोज है उस कैश फ्लोज को आप एक सर्टेन रेट ऑफ, अ, ग्रोथ के साथ डिवाइड करके आज का आप वैल्यू निकालते हो। जैसे कि आप कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला याद करो, कंपाउंड इंटरेस्ट का क्या फॉर्मूला होता है? Amount is equals to principal into one plus R by hundred to the power N, correct. ये एन क्या होता है? ये एन टाइम होता है, और ये आर क्या होता है? ये आर होता है रेट, ठीक है। अब इसको एक दूसरी तरीके से सोचो, कंपाउंड इंटरेस्ट में आप अमाउंट सोचते हो, राइट? फ्यूचर में कितना अमाउंट आपको मिलने वाला है अगर आज इस प्रिंसिपल को डालूंगा, ठीक है। तो आप सोचो अगर फ्यूचर में आपको अमाउंट पता है, अमाउंट अगर पता है और उससे प्रिंसिपल निकालना है तो क्या करोगे? Principal equals to amount divided by one plus R by hundred to the power N. इसमें आर क्या होता है? कंपनी का ग्रोथ। तो अगर कंपनी का ग्रोथ रेट आपको पता है, कंपनी का फ्यूचर का कैश फ्लो आपको पता है, तो ये फॉर्मूला लगा के आप आज का वैल्यू निकाल सकते हो कि नहीं? यही होता है डीसीएफ मॉडल। इसको पूरी तरीके से जब आप न्यूमेरिकली करते हो कंपनी का प्रॉफिट्स देख के, तो वो होती है डीसीएफ मॉडल, करेक्ट।
तीस चौथा है आपका सम ऑफ पार्ट्स मॉडल, जहां पे आप सोचो रिलायंस जैसे कंपनीज में, ठीक है, आप टोटल रिलायंस कंपनी का वैल्यूएशन कैसे निकालोगे। रिलायंस का बहुत सारे चीज है, जैसे कि उसका पेट्रोकेमिकल है, रिलायंस का जियो भी है, इतने सारे चीज रिलायंस के अंडर ही आता है सब्सिडियरीज के। तो इस मॉडल में क्या सिखाया जाता है कि सारे सब्सिडियरीज का अपना अपना वैल्यू निकालो, उसको ऐड कर लो और टोटल कंपनी का वैल्यू निकालो। Simple, right, sum of parts model. उसके बाद लेवरेज्ड बाई आउट मॉडल, जैसे कभी कभी ऐसा होता है कि आप एक कंपनी को खरीदते हो लोन लेके, ठीक है, लेवरेज लेके, मतलब लोन लेके आप कंपनी खरीदते हो और कंपनी जो प्रॉफिट देती है उसी प्रॉफिट से आप लोन को रिकवर करके अपना प्रॉफिट बनाते हो, ठीक है। तो कंपनी का जो ये टोटल चीज है ये कैसे मॉडल आउट करोगे आप, so that is leveraged buy out model, ठीक है। उसके बाद कंपेरेबल कंपनी एनालिसिस, मतलब ये एक तरीके का डीसीएफ मॉडल ही है जहां पे आप क्या करते हो, कंपनीज के बहुत सारे कंपनीज के वैल्यूज देखते हो और उसके बीच में कंपैरिजंस करते हो कि ये कंपनी ज्यादा अच्छा इन्वेस्टमेंट है इस कंपनी से, क्योंकि इस कंपनी का वैल्यू आने वाले टाइम पे ज्यादा होने वाला है, इस तरीके से। उसके बाद इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग मॉडल, जहां पे आप आने वाले टाइम में अगर इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग होने वाली है तो उसका क्या प्राइस होने वाला है, क्या शेयर प्राइस होने वाला है मार्केट में जब उसको एनलिस्ट किया जाएगा, तो ये सारे चीज का भी एक फाइनेंशियल मॉडल होता है। तो आप समझ सकते हो कि कितने डोमेन्स में इस पर्टिकुलर मॉडल को यूज किया जाता है। तो कंपनी का जो फ्यूचर है, कंपनी का जो विजन है, उसको आप न्यूमेरिकली यहाँ पे सब कुछ रिप्रेजेंट कर रहे हो। That is financial modelling and that is how important it is. अब हम जानते हैं कि इसका यूसेजेस क्या है। जैसे मैंने आपको बताया, आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो ही गया होगा। फ्यूचर का ऑपरेशनल कॉस्ट, कितना एम्प्लॉयज आने वाले टाइम में जरूरत है, ठीक है, कितना आपको इन्वेंट्री प्रोडक्शन करना है, कितना इन्वेंट्री रखने की जगह चाहिए, ये सब ऑपरेशंस कंपनी का जो होता है ये किस तरीके से काम कराना है, ये सब कुछ। फिर आप फ्यूचर फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, जैसा मैंने बताया, बैलेंस शीट वगैरह सब कुछ, कैपिटल एक्सपेंडिचर आने वाले टाइम पे कितना एक्सपेंडिचर होने वाला है कंपनी का, कंपनी के प्लान्स के हिसाब से, कितना फंड्स कंपनी को जरूरत है, तो कंपनी का जो प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज होता है वो कितना, मतलब वो कैसे आप एनालाइज करोगे, वो भी Financial Modeling के थ्रू होता है, जिसके थ्रू आप इन्वेस्टर्स को बताते हो कि इसका जो पी बाई ई रेशियो है वो इतना है, ठीक है। ये जो सारे रेशियोज आप समझाते हो वो भी Financial Modeling के थ्रू आप निकाल सकते हो। कैश फ्लो जनरेशन, कितना कैश कंपनी के पास आने वाला है, जो मेन कैश होता है, that's the real profit that you are getting, ठीक है। सब कुछ कटने के बाद, रेवेन्यू के बाद, सारे आप एक्सपेंडिचर कंपनी का कट करने के बाद जो फाइनल कैश कंपनी के पास बचता है, that is the cash flow generation, तो वो भी आप Financial Modeling के थ्रू कर पाते हो। फिर जो एंटरप्राइज और इक्विटी वैल्यू है, ठीक है, उसके बारे में आपको आइडिया मिलता है कि क्या आने वाले टाइम पे एंटरप्राइज और इक्विटी वैल्यू होने वाला है, ठीक है। उसके बाद आप जो कंपनी का जो ट्रेंड है, कंपनी ग्रो किस तरफ कर रही है, कंपनी का ग्रो पॉजिटिव है नेगेटिव है, ये सब चीज भी आप डिड्यूस कर सकते हो Financial Modeling के थ्रू, ठीक है। सो आप समझ सकते हो कितना सारा काम है, and this is just a little trailer of the work, इससे भी बहुत ज्यादा काम होता है, ठीक है। मैं सबसे इंपॉर्टेंट काम को मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो अब लास्ट टॉपिक पे आते हैं कि जहां पे हम ये डिस्कस करें कि इस पर्टिकुलर चीज से क्या-क्या जॉब्स अवेलेबल है। शायद आपको ये सबसे चीज, सबसे अवेटेड चीज है, राइट।
सबसे पहले इक्विटी का रिसर्च, ठीक है। आप देख सकते हो कि इस कंपनी का इक्विटी इतना है, इक्विटी का जो प्राइस है वो इतना है, दूसरे कंपनीज का क्या है उसको कंपेयर कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया कि जो कंपनी कंपेयर का मॉडल जो होता है। उसके बाद इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, जब एक कंपनी का मर्जर होता है तो कंपनी एक इन्वेस्टमेंट बैंक के पास ही जाती है ये डिसाइड करने के लिए कि हमारा जो फेयर प्राइस है वो डिसाइड करो। तो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग बीच में एक इंटरमीडिएटर ही बनता है, राइट। तो वो जो कंसल्टेंसी है वो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग देती है, तो इन्वेस्टमेंट बैंकर देता है। तो उसका जो काम है एज एन इन्वेस्टमेंट बैंकर आप जॉब पा सकते हो अगर आपको Financial Modeling आती है। इन्वेस्ट, हर इन्वेस्टमेंट बैंकर को ये पर्टिकुलर, अ, जो स्किल है इसको आना चाहिए, राइट, Financial Modeling का स्किल। उसके बाद आप देखो मैनेजमेंट कंसल्टेंसी, ठीक है। अगर आप किसी कंपनी को कंसल्ट करना चाहते हो या फिर किसी भी आप इन्वेस्टमेंट कंपनी को कंसल्ट करना चाहते हो कि कितना प्राइस होने वाला है, इस चीज के लिए भी जरूरत पड़ती है। फिर पोर्टफोलियो मैनेजर, आप जो म्यूचुअल फंड्स में जो फंड मैनेजर्स होते हैं, जो आपका जो अमाउंट, आपका जो भी पूल ऑफ मनी को लगाते हैं एक एक स्टॉक्स पे खुद डिसाइड करके, वो इन्वेस्टमेंट, वो जो ये मॉडल है Financial Modeling के थ्रू ही वो इन्वेस्टमेंट डिसाइड करते हैं कि कंपनी का ऐसा फ्यूचर सिचुएशन होने वाला है, इस बेसिस में आज मैं इन्वेस्ट करूंगा। फिर फाइनेंशियल एनालिस्ट का जो रोल है, जो सारे काम का एनालिसिस करते हैं, फाइनेंस का, कंपनी का क्या जरूरत है क्या नहीं, ये सब चीज भी आप कर सकते हो इसके थ्रू। तो इस पर्टिकुलर जो Financial, अ, Modeling का जो मेन टूल है, जो मेन ब्रह्मास्त्र है, जिसके थ्रू आपके साथ ये सब, ये सब काम आप कर पाओगे, दैट इज माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। तो आप इसके थ्रू ये भी समझ सकते हो कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल कितना ज्यादा काम का चीज है, because that's the only tool. आप बहुत सारे स्प्रेडशीट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, but Microsoft Excel is the most trusted spreadsheet model जिसके थ्रू आप ये सारे चीज सॉल्व करते हो, Financial Modeling सॉल्व करते हो। तो आपको इसके थ्रू ये भी समझ आ रहा है कि एक्सेल का इंपॉर्टेंस कितना ज्यादा है। इनफैक्ट एक्सेल में आपको ऐसे इनबिल्ट फॉर्मूलाज मिलते हैं जहां से आप डीसीएफ मॉडल्स और सब कुछ अपने आप रिड्यूस करते हो, ठीक है। तो अगर आप ये स्किल सीखना चाहते हो, आपको दो चीज की इंपॉर्टेंस है, दो चीज का नॉलेज। एक तो एक प्रॉपर कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग फाइनेंस के बेसिस में, ठीक है, कि ये जो सारे कॉन्सेप्ट्स है, डीसीएफ क्या होता है, फाइनेंस का जो सारे जो इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे कि मर्जर में क्या-क्या चीजें ध्यान रखना है, वो कंसेप्चुअल आइडिया आपको होनी चाहिए। That's the only thing that you require. उसके बाद आपको एक प्रोफिशिएंट हैंड होना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में, ठीक है, जिसके थ्रू आप एक गुड फाइनेंशियल एनालिस्ट या फिर इतने सारे जॉब्स आप एक्वायर कर सकते हो। और आपको Financial Modeling बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि पर्सनल फाइनेंसिंग में भी Financial Modeling एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इस वीडियो के साथ शायद आपको समझ में आ गया होगा कि Financial Modeling का इंपॉर्टेंस क्या है, कितने तरह के मॉडल्स होते हैं, कैसे आप इसको सीख सकते हैं और क्या-क्या जॉब्स अवेलेबल है। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का अच्छा स्किल अगर आप लेना चाहते हैं, अगर आप बेसिक से एडवांस तक सीखना सीखना चाहते हैं, I would personally recommend you कि आप w w w dot SkillBuzz dot in में जाके चेक करें, ठीक है। वहां पे हम लोगों ने पूरा एक कोर्स बिल्ड किया है, ठीक है, या फिर आप गूगल में डायरेक्ट सर्च करें SkillBUZZ Trainings और आप जाके देख सकते हैं हमने किस तरीके से आपके लिए वो कोर्स डिजाइन किया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों, give it a like and share it among your friends जिनको अभी तक उतना खास आइडिया नहीं है कि Financial Modeling एक्चुअल में होता क्या है।
ठीक है, और किस तरीके से वो सीख सकते हैं और क्या-क्या जॉब्स उनके लिए इस पर्टिकुलर स्किल के थ्रू अवेलेबिलिटी मिल सकती है। So thank you everyone, stay healthy and stay safe.